नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Sanawal EduTech यूट्यूब चैनल। दोस्तों बात करेंगे BA part final year examination 2023 का मैंने एग्जाम का पेपर है, संस्कृत साहित्य का द्वितीय प्रश्न पत्र है, ठीक है। काव्य, धर्मशास्त्र और निबंध वाला थर्ड ईयर का सेकंड पेपर है संस्कृत का। तो ये बात करते हैं इसमें किस प्रकार के क्वेश्चन दिए गए हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं पार्ट फर्स्ट के अंदर। ये यहाँ पे देख सकते हैं छोटे क्वेश्चन है, लघु उदरीय प्रश्न दे रखे हैं, दो नंबर का एक क्वेश्चन होगा तो लगभग आपके पंद्रह क्वेश्चन यहाँ पे, तो तीस नंबर का आपका जो पहला क्वेश्चन है वो होने वाला है। सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं पंक्ति में गुह किसका नेम था, जो आपको दे रखा है मयूर पृष्ठ श्रेणी गुहिन, पंक्ति में गुह किसका नाम है। मगध जनपद में जनपद के राजा का क्या नाम था और क्यों, ठीक है। सुर सेनाधिपति सुसेना कौन से वंश का था। राजकुमार अज कौन से वंश के संबंध था, कौन से वंश से संबंध था। नेक्स्ट है यस्य नेछोद पराभवन किसकी पराजय की कामना न हो और उसके लिए क्या करना चाहिए। विधुर विधुर नीति के अनुसार कौन सा राज्य पर स्थिर नहीं रह सकता। विदुर नीति के अनुसार असाधु दुष्ट जाने राजाओं स्त्री और गुणी व्यक्तियों के बल क्या है। नेक्स्ट है राजा लक्षण संपन्न स्त्रो लोक्योशपि की यो भवेत, पंक्ति में किसी राजा के लक्षणों को युक्त कहा गया है। उसके बाद में रामायण बालकांड में कौन सा छंद है। महर्षि वाल्मीकि को रा, राम के गुणों के विषय में किसने बताया है। राम ने खर और जो दूषण के साथ अन्य कितने राक्षसों का वध किया है। भरत ने किस ग्राम में ग्राम में रहकर शासन किया। और पंचतंत्र में क्षपणक कथा में क्षपणक कौन है। मत्स्य मंडूक कथा में मत्स्य और मंडूक से आप के क्या नाम थे। रासम श्रृंगाल कथा का सार लिखे। उसके बाद में दूसरा क्वेश्चन आता है जिसमें आपको अधोलिखित में से किसी एक पर आपको श्लोक की क्या करनी होगी, व्याख्या करनी होगी। तो ये आपका छः नंबर का रहने वाला है। किसी भी आपको एक पे आपको क्या करनी होगी, श्लोक की व्याख्या करनी होगी। दो दे रखे हैं। उसके बाद में तीसरा क्वेश्चन है इंद्रमती के स्वयं स्वयंवर का वर्णन कीजिए, भी छः नंबर का है। रघुवंश के षष्ठ सर्ग के अनुसार कालिदास की काव्य शैली की समीक्षा कीजिए। फोर्थ क्वेश्चन की हम बात करें तो एक श्लोक को आपको सह प्रसंग सहित क्या करनी है, व्याख्या करनी होगी। ये आपका चार नंबर का है। पांचवें क्वेश्चन है महात्मा विदुर द्वारा प्रदत्त नीति का सार लिखिए। इसके बाद अथा के अंदर पूछा है विदुर नीति के व्यवसायिक महत्व स्पष्ट कीजिए। छठा क्वेश्चन की हम बात करें तो एक श्लोक पर आपको सह प्रसंग सहित व्याख्या करनी होगी सिक्स क्वेश्चन में, ये भी आपका छः नंबर का ही है। और उसके बाद में सातवां क्वेश्चन आता है रामायण प्रथम सर्ग के आधार पर महर्षि वाल्मीकि की काव्य कला को लेख लिखिए। अथा के अंदर पूछा है रामायण के प्रथम सर्ग का सार लिखिए। आठवें क्वेश्चन की हम बात करें तो अधोलिखित में से किसी एक श्लोक की सप्रसंग से व्याख्या कीजिए, ठीक है, ये आपका छः नंबर का है। और नाइन क्वेश्चन है सिंहकारक मूर्ख ब्राह्मण कथा का सार अपने शब्दों में लिखिए, ये सात नंबर का है। मूर्ख पंडित कथा का सार व महत्व प्रतिपादित कीजिए। दसवें क्वेश्चन की हम बात करें तो इसमें से आपको एक संस्कृत भाषा में क्या लिखना होगा, आपको निबंध लिखना होगा। विद्या विहीन पशु हो गया, पंद्रह नंबर का क्वेश्चन है। और उसके बाद में जो आप, आप एक पे आपको निबंध लिखना होगा। ग्यारह क्वेश्चन में देख सकते हैं निम्नलिखित में से किन्हीं दो सूत्रों के उदाहरण सहित व्याख्या करनी होगी। दो आपको इसमें छांट के और दो के करनी होगी। उसके बाद में आता है बारह क्वेश्चन, अधोलिखित वाक्यों में से किन्हीं दो में से कारक सूत्रों का उल्लेख कीजिए, किन्हीं दो का, ठीक है। जो भी यहाँ पे चार दे रखे इसमें आपको दो का करना होगा, सूत्रों के उल्लेख करना होगा। तो ये पेपर आपका दोस्तों कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। मत्स्य यूनिवर्सिटीज का पेपर है और वीडियो को लाइक करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.